प्राइबरेनी की महराजगंज तैसियों में स्वियम की अदालत के एक कर्मचारी द्वारा पत्रावलियों में स्वियम के हस्ताप्षर बनाकर आदेश करने का मामला प्रकाश में आया है पत्रावलियों में परजी हस्ताक्षर बनाकर आदेश करने वाले कर्मचारी को पुलिस हिरासत में दे दिया गया है S.B.M. शालिमी प्रभाकर को जाच के दौरान चार पत्रावलियां ऐसी मिली है जिसमें परजी हस्ताक्षर वा आदेश दर्ज पाए गए है श्रीमीती प्रभाकर उस कर्मचारी के खुलाफे पाया गर्ज कराने कथा उच्छा धिकारियों को सुचित करने की वाद करी है आपको गतादु की प्रायवरेली जंपर की पैंसी महराजवंच के S.B.M. कोट की पत्रावलियों में उन्हीं के एक कर्मचारी द्वारा परजी हस्ताक्षर बनाने का मामला प्रकाश में आते ही लोगों में फुस्फुसाहत बोटने को मिली कामिंदो राधेशयां सुनवार को एक पत्रावली उपर श्रीमती प्रभाकर से कुछ मंत्रना करने गये थे उस पत्रावली में निरीक्षन के दौरान श्रीमती प्रभाकर को अपने हस्ताक्षर संबुत्र दिखे उन्ही ने अदालक में पत्रावलियां खोजवाई तो कुछ पत्रावलियां नदारत पाय गई प्राप्ट जानकारी के मुताविक पत्रावलियों का रखरखाव करने वाले अहलमत को तलब किया गया तो मालूम हुआ कि वह भी अवकाश पर है श्रीमती प्रभाकर की टीम एसे में अहलमत गौरव सिंग के घर राय बरेलो पहुँच गई जहां से चार पत्रावलिया और बरामद हुई उपजिला धिकारी के जिसमें हस्ताक्षर फरजी पाए गए उपजिला धिकारी श्रीमती प्रभाकर ने बताया की दयाराम आधी बनाम घाउं सभा 1338 वराम पालाज बनाम घाउं सभा बढ़ारूप 1316 एक हनुमान सिंग बनाम घाउं सभा भोसी धारा चोबीसेश प्रताप नारायन बनाम घ्राम पंचायत मगैया 1338 की पत्रावलिया अहलमत गौरव सिंग के घर से बरामत हुई जिसमें गौरफ सिंग के फर्जी हस्ताक्षर हुनी की बात प्रकाश में आई है वही गौरफ सिंग को फर्जी आदेश हस्ताक्षर बनानी के आरोप में पुलिस हिरासत में दे दिया गया है उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कराने की वात कही गई है और डियम गर कमिशनर को मामले की रिपोर्ट भी भीजी गई है